दोस्तों, मेरे चैनल पे स्वागत है आपका। और दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारा जो Compressor है और Compressor का ये जो टर्मिनल है पूरा ब्लास्ट कर गया है। तो ये आपके साथ ना हो और आपके मशीन के साथ ना हो, तो इस वीडियो में मैं कुछ ऐसा आपको बताने वाला हूँ कि जिस वजह से आपका Compressor में कभी भी ऐसा प्रॉब्लम ना होएगा। तो ये वीडियो आपके लिए है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लास्ट तक देखें और लाइक करें और चैनल पे नए आए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबा लें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें। तो फ्रेंड, बात करते हैं ये जो हमारे टर्मिनल हैं, यहाँ पे देख सकते हैं कॉमन रनिंग स्टार्टिंग के तीन टर्मिनल थे, लेकिन अभी यहाँ पे एक ही टर्मिनल बचा है। बाकी जो टर्मिनल थे वो उड़ गए हैं। मेरे पास एक ही मिला और जो तीसरा वाला टर्मिनल था वो उड़ के कहाँ चला गया वो पता नहीं कहाँ चला गया। तो इनके कुछ reason होते हैं ये क्यों ब्लास्ट करते हैं, उनके बारे में इस वीडियो में जानने वाले हैं। अगर आपको पता है तो वीडियो को छोड़ के जा सकते हैं और अगर आपको नहीं पता है तो वीडियो पूरा लास्ट तक देखें, आपको ज़रूर कुछ सीखने को मिलेगा। तो फ्रेंड, यहाँ पे जो हमारे ये टर्मिनल उड़ गए हैं वो किस वजह से उड़े हैं वो आपको आज हम बताएंगे। तो फ्रेंड, क्या होता है कि कभी-कभी जो हमारा मशीन है गैस लीकेज होता है तो हम इसको ध्यान नहीं देते हैं कि जब हमारा मशीन एक से दो तीन बार से ज़्यादा गैस लीकेज होता है तो उस समय क्या होता है कि जो हमारा Compressor होता है उसके अंदर ऑयल होता है। तो Compressor का जो ऑयल होता है तो मशीन धीरे-धीरे लीकेज होने के बाद उसका जो ऑयल होता है वो निकल जाता है। तो जिससे क्या होता है, हमारा Compressor क्या होता है ऑयल की वजह से ठंडा रहता है। और ऑयल निकल जाने के बाद यानी जो हमारा एसी जब गैस लीकेज हो जाता है फिर जो हमारा Compressor क्या होता है चलते चलते गर्म होता है। और जब ये Compressor गर्म होता है फिर ज़्यादा फोर्स यहाँ टर्मिनल पे आता है, यानी जो thimble है तीनों thimble पे ज़्यादा फोर्स पड़ता है, तो इसके वजह से ये thimble उड़ जाता है। तो और भी आगे बताने वाला हूँ मैं वीडियो पे कि आपको किस किन वजह से ये thimble जलते हैं। तो बहुत ही बेहतरीन वीडियो होने वाला है, तो वीडियो लास्ट तक देखिए। तो फ्रेंड, और दूसरा reason ये है कि कभी-कभी लूज कनेक्शन होता है, जैसे कि कभी हम नया कनेक्शन लगा रहे हैं, नया Compressor लगा रहे हैं, तो जो हम thimble लगाते हैं यानी thimble के जो पिन लगाते हैं, यहाँ पे Compressor के जो पिन लगाते हैं हम लोग, वो प्रॉपर लगाते नहीं हैं, यानी सही से नहीं लगाते हैं, उसको लूज कनेक्शन छोड़ देते हैं, यानी पिन लग गया बस हो गया। तो फ्रेंड, कभी भी आप पिन को जब लगाते हैं यानी thimble को लगाते हैं पिन को, तो उसको प्रॉपर लगाना चाहिए, अगर निकाल के देखना चाहिए। अगर इजी आता है तो ये पिन आपका बिल्कुल भी सही नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो पिन है प्रॉपर एकदम फिक्स होना चाहिए, लूज कनेक्शन बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए Compressor के पास। इसके वजह से जो भी है आपका थिम्बल बार बार जल जाता है, ब्लास्ट हो जाता है। लेकिन इस केस में देख सकते हो फ्रेंड, ये हमारे जो दो थिम्बल हैं पूरे ब्लास्ट कर गए हैं और ये पूरे ही नीचे से ही ख़त्म हो गए हैं। तो कभी भी आपको लूज कनेक्शन नहीं रखना है और बेहतरीन कनेक्शन करना है कि मतलब जो हमारा पिन लगाएँ उसको प्रॉपर लगाएँ, आपका जो ये पिन है वो निकले ना। और फ्रेंड यहाँ पे मैं दूसरी बात बताने वाला हूँ, यानी तीसरी बात, कि कभी-कभी क्या होता है जो हमारा वायर होता है वो अच्छी क्वालिटी का नहीं होता है। तो वायर कभी भी यूज करें तो बेहतरीन क्वालिटी का यूज करें, क्योंकि Compressor के पास आपको अच्छी वायर का और अच्छी क्वालिटी का यूज करना चाहिए। इसके वजह से भी हमारा जो थिम्बल है वो उड़ जाता है और बार-बार जलता है। और फ्रेंड नेक्स्ट हमारा जो है आपका कैपेसिटर, मेन तो कैपेसिटर है। अगर आपका जो कैपेसिटर है वो वीक है या तो काम चलाऊ है, यानी यानी गुड अच्छी कंपनी का नहीं है, फिर भी आपका जो थिम्बल है वो जल जाएगा। क्योंकि Compressor क्या होता है, बंद और चालू होता है। जब रूम का टेम्परेचर आपका आ जाएगा फिर Compressor बंद हो जाता है। फिर सेकेंड टाइम जब ये स्टार्ट होता है तो Compressor का अगर कैपेसिटर सही नहीं है तो Compressor पे लोड आएगा। लोड कहाँ पे आएगा, जहाँ पे थिम्बल है, तो थिम्बल वहाँ से उड़ जाता है, जल जाता है। इस केस में भी ऐसा ही होता है। तो फ्रेंड आपको ये चीज़ का ध्यान देना चाहिए। और क्या होता है कि जब हमारा Compressor ख़राब हो जाता है तब क्या होता है, Compressor हाई एम्स लेता है, यानी हाई करंट लेता है। इसके वजह से भी थिम्बल पे ज़्यादा लोड पड़ता है और हमारा जो थिम्बल होता है वो भी उड़ जाता है। तो ये जो भी टॉपिक मैं आपको बता रहा हूँ ये सब पे ध्यान देना फ्रेंड। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि बहुत ही मेहनत करके मैं ये वीडियो और पूरी जानकारी इकट्ठा किया हूँ और आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ, ताकि इन फ्यूचर अगर आपके पास ऐसा कुछ प्रॉब्लम होता हो तो इन सारी चीज़ों को आप फॉलो करेंगे तो नेक्स्ट टाइम कभी भी नहीं होगा। और फ्रेंड क्या होता है, जो हमारा वोल्टेज होता है, मेन चीज़ वोल्टेज है कि मतलब हमारा जो वोल्टेज है वो उसका जो फ्लेक्सिबल कभी कम और कभी ज़्यादा होता है, इसके वजह से भी हमारा जो थिम्बल है वो जल जाता है। तो ये भी चीज़ चेक कर लेने चेक कर लें, जब आपका थिम्बल कभी जल गया हो तो आपको वोल्टेज का जो पावर हो होता है उसको भी आप चेक कर लें कि जो हमारा वोल्टेज आ रहा है एसी के पास वो प्रॉपर आ रहा है कि नहीं, वो भी आपको चेक करना चाहिए। और फ्रेंड एक बात और है, अगर आपका एसी चल रहा है और बहुत ही टाइम से चल रहा है, Compressor चल रहा है, तो बहुत टाइम चलने के बाद क्या होता है, स्टेनर और कैपिलरियों में ब्लॉक हो जाते हैं, यानी आउटडोर का जो कंडेंसर होता है वहाँ पे ब्लॉकेज आने हो जा, हो जाते हैं। तो इसके वजह से Compressor पे लोड पड़ता है और जब Compressor पे लोड पड़ता है तो Compressor हाई एम्स लेता है और हाई प्रेशर में बढ़ता है और इसके वजह से थिम्बल पे ज़्यादा प्रेशर पड़ता है और जो हमारा थिम्बल है वो जल जाता है। तो ये सारी जो आपको मैंने जानकारियाँ बताई, इन पे फोकस करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि इन वजह से जो हमारा Compressor का जो thimble है यानी जो हमारा क्लिप है वो उड़ जाता है और टर्मिनल ब्लास्ट कर जाता है। अगर आपको और भी ज़्यादा कुछ पता है कि ये क्यों जलता है और भी क्या क्या reason हो सकते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। और वीडियो कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर बताएं। और वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कर दें और चैनल पे नए आए हैं तो सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा लें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले, क्योंकि मेरे इस चैनल पे आपको इसी तरह के वीडियो मिलते रहेंगे जो कि यूज यूजफुल आपको पूरे इन्फॉर्मेशन देते रहेंगे। तो thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें। Thank you.